Hello everyone, welcome to all. आज हम बात करेंगे solar प्रोजेक्ट्स में हम किस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं, कौन-कौन से मेथड्स हैं। जनरली हम डिस्कस करेंगे Capex model के बारे में, Opex model के बारे में, और Opex में जो मॉडल्स आते हैं आपके, जैसे कि Resco model और Boot model के बारे में। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। अगर हम solar प्रोजेक्ट्स अपने फैक्ट्री में हैं, बिल्डिंग में, सोसाइटी में, हॉस्पिटल में, स्कूल में, कॉलेज में कहीं लगवाना चाहते हैं, तो इसे सबसे पहला मेथड है investment करने का, वो है Capex मेथड। सबसे सिंपल मेथड है जिसमें आप जितना प्रोजेक्ट इंस्टॉल करते हैं उसके चार्जेस आप पे करते हैं, और इससे ये फ़ायदा रहता है कि ओनरशिप आपको मिल जाती है, और इसमें जो मेंटेनेंस वगैरह होती है वो भी आपके अंडर ही रहती है। लेकिन फ़ायदा ये रहता है कि सारी की सारी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है लाइफ टाइम तक। तो इसमें जब तक आपके मॉड्यूल्स चलेंगे 25 इयर्स, 30 इयर्स, 35 इयर्स, तब तक आपको इलेक्ट्रिसिटी फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये है आपका Capex model. अगर हम बात करते हैं Opex model की, तो Opex model में आपका आ जाता है ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर, मीन्स जितना आप इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करें उतना किसी solar प्रोवाइडिंग कंपनी को या Resco कंपनी को आप पे कर सकते हैं। तो Resco कंपनी इसमें इन्वेस्ट करती हैं अपनी तरफ से, और जो सारा का सारा investment है वो Resco कंपनी द्वारा ही किया जाता है, इसमें कंज्यूमर को पे नहीं करना पड़ता। लेकिन इसमें भी कुछ as a security money 30% या एज़ पर द एग्रीमेंट कुछ एज ए सिक्योरिटी जमा किया जाता है, जिससे कि जो इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस हैं आपके कुछ कम हो जाते हैं। तो जनरली 50% या 30% तक इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस हो जाते हैं। ये आपका आता है Resco model में, और ये एग्रीमेंट जनरली 25 इयर्स तक रहता है। अगर इस एग्रीमेंट में कुछ आप चेंजेस कराते हैं तो वो अंडर Boot model आ जाता है, जैसे कि 10 इयर्स या 15 इयर्स का आप एग्रीमेंट कराना चाहें उस तरह से। और इसी मॉडल में एक और भी मॉडल है, जो Resco कंपनीज होती हैं वो बैंक के थ्रू आपका लोन कराते हैं जो भी कंज्यूमर होते हैं, और एज ए इंस्टॉलमेंट आपको वो लोन पे करना होता है एज़ पर योर रिक्वायरमेंट या as per agreement up to 10 years और 25 इयर्स और 20 इयर्स। उसके बाद जो सारी ओनरशिप है वो आपकी ही होती है पूरे प्रोजेक्ट्स की, और जो इंस्टॉलेशन होता है, जो इंस्टॉलेशन कंपनी होती है उनसे उन्हें बैंक से इंस्टॉलेशन चार्जेस मिल जाते हैं, और धीरे-धीरे आप जो भी इंटरेस्ट है वो या और इंस्टॉल इंस्टॉलेशन है वो आप पे करते रहते हैं। तो धीरे-धीरे करके प्रोजेक्ट आपका हो जाता है। तो इसमें एक तरीका ये भी है कि अगर आप इन्वेस्ट ना करना चाहें तो बैंक के द्वारा लोन करा सकते हैं, और ये सारी का सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी Resco कंपनी की रहती है, या कंपनी भी अपनी तरफ से कभी-कभी इन्वेस्ट करते हैं और जिसमें से कुछ पार्ट वो कंज्यूमर से भी इन्वेस्ट कराते हैं। तो इस तरह से जो पूरा प्रोजेक्ट है Solar का, वो आप Capex model में भी कर सकते हैं और Resco model में भी कर सकते हैं। तो और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, धन्यवाद।